नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर Khoj Khabar कार्यक्रम। काला रंग विरोध का रंग है, रेजिस्टेंस और रिजीलियंस का रंग है, काले जादू का नहीं है। यह बात समझने में मोदी सरकार और उनके प्रिय मंत्री को शायद समय लगेगा। और उधर हमारा प्यारा मीडिया जिस तरह से दौड़ लगा रहा है, गैंगस्टर अतीक अहमद के साथ-साथ सफर कर रहा है गुजरात के साबरमती जेल से उत्तर प्रदेश के प्रयागराज तक, वह अपने आप में ऐतिहासिक है और वाकई बता रहा है कि हमारा मीडिया लोकतंत्र में किस तरह से लोकतंत्र को बचाने और गिराने की जो लड़ाई चल रही है उसमें कहां खड़ा है, किस पे रिपोर्ट कर रहा है। दोस्तों, हम सब देख रहे हैं कि लोकतंत्र, भारतीय लोकतंत्र किस तेजी से फास्ट फॉरवर्ड मूड में है और किस तरह से congress नेता राहुल गांधी उनकी लोकसभा सदस्यता खत्म करने के बाद जिस तरह से हंगामा मचा हुआ है, जिस तरह से चारों तरफ से एक ही स्वर में आवाज आ रही है, वह बता रही है कि देश में लोकतंत्र पे जो हमला है उससे चिंतित लोगों की संख्या कितनी है। सदन के भीतर और सदन के बाहर दोनों तरफ से जो तस्वीरें आ रही हैं, जो आपको दिखाई दे रही हैं, वह बता रहा है कि विपक्ष शायद 2023 में इस बात को सबसे ज्यादा शिद्दत से महसूस कर रहा है कि मामला सिर्फ एक पार्टी और एक नेता का नहीं है, मामला सिर्फ राहुल गांधी और उनकी सदस्यता का नहीं है, यह मामला सबके ऊपर निशाने का है। शायद यही वजह है कि congress पार्टी ने जब पूरे हंगामे के बीच प्रदर्शन किया, काले कपड़ों में प्रदर्शन किया, तो हमने देखा कि किस तरह से 17-18 विपक्षी दल साथ आए और यह अपने आप में बहुत ही ऐतिहासिक परिघटना है। जिस तरह से तृणमूल congress इसमें साथ आई और जिस तरह से congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने इसका स्वागत किया, वह बता रहा है कि भविष्य विपक्ष की एकता की तरफ इशारा कर रहा है। TMC हो, DMK हो, समाजवादी पार्टी हो, जनता दल यू हो, BRS, CPM, Rajad, NCP, CPI, IUML, MDMK, KC, AITC, RSP, AAP, NC और यहां तक कि अपने रिजर्वेशंस जाहिर करने के बाद सावरकर पर शिवसेना, शिवसेना का एक धड़ा, पीडीपी, यानी तमाम लोग अगर आप सदन के भीतर देखिए तो जितने बड़े पैमाने पर विपक्षी दल मौजूद हैं, वे सब साथ आते हैं और साथ आकर एक स्वर में एक साथ खड़े होते हैं और सीधे सीधे मांग करते हैं कि जिस तरह से rahul gandhi को निशाने पर लिया गया, वह दरअसल लोकतंत्र के खात्मे की घंटी है। अब आप देखिए इसका जवाब मोदी सरकार में जो मंत्री हैं anurag thakur जी, वही anurag thakur जी जो गोली मारने वाली बात सड़कों पर करते फिर रहे थे देश की राजधानी दिल्ली में, वे क्या कहते हैं?
क्या congress काले कपड़े काले कारनामे करने के बाद पहनती रहेगी? क्या काले जादू तक भी अब ये पार्टी जाएगी अपने बचाव के लिए?
बेहद शर्मनाक ढंग से वो हमला करते हैं विपक्ष पर और वे कहते हैं कि काले कपड़े से बढ़कर अब काले जादू की तरफ congress और विपक्ष बढ़ रहा है। और मुझे लगता है ये जो शब्द उन्होंने इस्तेमाल किया काला जादू, वह भारतीय जनता पार्टी की पूरी मानसिकता को उजागर करने वाला है। और जिस समय rahul gandhi के ऊपर तमाम तरफ से भारतीय जनता पार्टी और मोदी सरकार ने मोर्चा खोल रखा है, उस बीच जिस तरह से प्रियंका गांधी ने मोर्चा संभाला और बहुत बुनियादी सवाल उठाए अपने भाषण में, वह बताता है कि सिर्फ विपक्ष ही नहीं, congress किस तरह से खुद को मजबूत कर रही है और जिसे बार-बार rahul gandhi अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस से लेकर भारत जोड़ो यात्रा में दोहराते रहे हैं कि सड़क पर उतरकर ही इस देश को बचाया जा सकता है, लोकतंत्र को बचाया जा सकता है। शायद वह बात लगातार मजबूत हो रही है। और यहाँ पर प्रियंका गांधी का यह जिक्र करना कि किस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनकी मां का अपमान करते हैं, congress की विधवा कहते हैं और अनगिनत अनाप शनाप दुष्प्रचार करते हैं, वह सब दरअसल भारतीय नागरिकों की अवमानना है।
सुनिए, वो चित्र मेरे दिमाग में अभी भी है, मेरे मन में है। मेरे पिता का शव इस तिरंगे झंडे में लपेटा गया था। इस तिरंगे के नीचे मेरा मेरे पिता का शव था और उसके पीछे चलते चलते मेरा भाई यहाँ आया। उस शहीद पिता का अपमान भरी संसद, संसद में किया जाता है। उस शहीद के बेटे को आप देशद्रोही कहते हैं, आप मीर जाफर कहते हैं, उसकी आप मां का अपमान करते हैं। आपके मंत्री मेरी मां का अपमान भरी संसद में करते हैं। आपके एक मुख्यमंत्री कहते हैं कि rahul gandhi को पता भी नहीं है कि उनका पिता कौन है।
आपके प्रधानमंत्री आपके प्रधानमंत्री भरी संसद में खड़े होकर कहते हैं कि ये परिवार नेहरू नाम को इस्तेमाल क्यों नहीं करता। पूरे परिवार का अपमान करते हैं, कश्मीरी पंडित समाज के रिवाज का अपमान करते हैं, जिसके तहत एक बेटा अपने बाप के मरने पर पगड़ी पहनता है, परिवार की परंपरा को आगे बढ़ाता है, लेकिन आप पर कोई मुकदमा नहीं होता।
ये सारे ऐसे सवाल हैं जो बहुत समय से हम और आप मिलकर चर्चा कर रहे हैं, चाहे सदन के भीतर जब राहुल गांधी बोलते थे, उन्हें म्यूट कर देना, साइलेंट कर देना और फिर बाद में उनकी सदस्यता खत्म कर कर एक बड़ा संदेश देना कि 2024 से पहले भारतीय जनता पार्टी सदन के भीतर और सदन के बाहर विपक्ष विहीन लोकतंत्र चाहती है। ये सारी की सारी चुनौतियाँ बहुत साफ दिखाई दे रही हैं और इनसे लड़ता भिड़ता जूझता विपक्ष भी नजर आ रहा है। दोस्तों, हम चर्चा कर रहे हैं भारतीय लोकतंत्र की और लोकतंत्र पर छाए संकट की, और इसमें एक जो बहुत दिलचस्प तस्वीर निकलती है वह तस्वीर है जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा जी की, जिन्होंने अपने बयान के जरिए, अपने भाषण के जरिए देश में व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज के जरिए जो ज्ञान परोसा जाता है उस पर जबरदस्त मुहर लगाई है। जो काम उन्होंने किया वह शायद भाजपा की जो ट्रोल आर्मी या यूँ कहिए जो आईटी सेल चलता है वह भी नहीं कर पाया। उन्होंने साफ-साफ शब्दों में कहा कि क्या आप जानते हैं महात्मा गांधी के पास कोई कानून वानून की डिग्री नहीं थी, वो ऐसे ही केस लड़ा करते थे।
शायद कम लोगों को मालूम है, देश में अनेक लोगों को, पढ़े लिखे लोगों को भ्रांति है कि गांधी जी के पास लॉ डिग्री थी। गांधी जी के पास कोई डिग्री नहीं थी।
कितना जबरदस्त है मनोज सिन्हा आपका यह ज्ञान, और इससे पता चलता है कि भारतीय जनता पार्टी और एक अहम राज्य के गवर्नर उनके ज्ञान के बारे में इस पर जितना हंगामा होना चाहिए था, जिस तरह से बहस होनी चाहिए थी, क्योंकि हम सब जानते हैं यह इतिहास से ही नहीं महात्मा गांधी के नाम के साथ खिलवाड़ है, उस तरह का हंगामा इस खबर के इर्द गिर्द दिखाई नहीं दिया। तो दोस्तों, एक तरफ हैं मनोज सिन्हा जी जिनके कंधों पर राज्यपाल का कार्यभार है, और दूसरी तरफ देखिए ये हैं निशिकांत दुबे जो भाजपा के सांसद हैं और सदन के भीतर राहुल गांधी पर बहुत आक्रामक भूमिका निभाते रहे हैं।
Mahua Moitra ने, जो सांसद हैं TMC की, उन्होंने सीधा सीधा आरोप लगाया इनके ऊपर कि किस तरह से इनकी डिग्रियाँ फर्जी हैं, कितना बड़ा फर्जीवाड़ा किया गया। यानी बहुत साफ साफ मामला है। एक तरफ कभी एक मंत्री की डिग्री पर सवाल उठता है, कभी प्रधानमंत्री की डिग्री पर सवाल उठता है, और इन सब पर कहीं से कोई कार्रवाई नहीं होती क्योंकि लोकतंत्र की जय जय हो रही है। दोस्तों देखिए ये दो चेहरे, पहला चेहरा हरियाणा के मंत्री संदीप सिंह का, इनके ऊपर जूनियर महिला कोच ने यौन शोषण का आरोप लगाया, आरोप लगाया, प्रमाण पेश किए, बहुत हंगामा हुआ। उसके बाद इन्हें एक पद से तो हटा दिया गया, लेकिन दूसरे पद पर यह अभी भी सुशोभित है। हरियाणा की खट्टर सरकार इन्हें बचाने के लिए तमाम उपक्रम कर रही है। आज देश की राजधानी दिल्ली में भी दोबारा महिला संगठनों के साथ लोग आए और सीधे-सीधे खट्टर सरकार पर आरोप लगाया कि वह इस व्यक्ति को बचाने के लिए क्या साजिशें रच रही है। और दूसरी तस्वीर इस शख्स की, शैलेश भट्ट की, Bilkis, Bilkis Bano, जो गुजरात 2002 में जिनके ऊपर सामूहिक बलात्कार हुआ, जिनके परिजनों की हत्या हुई, जिनके नन्ही बच्ची को पटक कर मार डाला गया, इन सारे मामलों में जिस शख्स को सजा सुनाई जाती है वह शैलेश भट्ट उनमें से एक हैं। और देखिए यह तस्वीर यह बता रही है कि हमारा लोकतंत्र किस तरह से बलात्कारियों के आगे नतमस्तक है। यह बैठे हैं दाहोद के भाजपा सांसद जसवंत सिंह भाभोर के साथ, साथ ही बैठे हुए हैं विधायक शैलेश भी। दोस्तों यह सरकारी आयोजन है और देखिए सरकारी आयोजन में ऐसा शख्स मंच पर बैठा है जिसने बलात्कार किया, जिसने हत्या की, जिसे सजा सुनाई गई, लेकिन इसी मोदी सरकार की मेहरबानी की वजह से यह देश जब अमृत काल में प्रवेश कर रहा है, यानी जब 75वां लोकतंत्र का उत्सव चल रहा था 15 अगस्त 2022 को, तब Bilkis के गुनाहगारों को जो रिहाई मिली उसमें यह शख्स भी शामिल था। और देखिए यह आयोजन तब होता है जब सुप्रीम कोर्ट में यह मामला लंबित है और सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है कि जिस तरह से तमाम हत्यारों को और बलात्कारियों को रिहाई दी गई, वह सही है या नहीं? यह सवाल उठाता है सीधे-सीधे लोकतंत्र की स्थिति पर। और देखिए यह दूसरी खबर, इस दूसरी खबर का सीधा ताल्लुक है लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला जी से। वो अपने संसदीय क्षेत्र में उसके एक गांव दसलाना में पहुंचे। वहां एक किसान फरियाद लेकर उनके पास आता है और वह इतना परेशान है, सीधे-सीधे कहता है कि अगर उनकी समस्या का हल नहीं हुआ तो उन्हें इच्छा मृत्यु की अनुमति दे दी जाए। अब आप देखिए, ये वही बिरला जी हैं, वही लोकसभा अध्यक्ष हैं जो किस तरह से सदन के भीतर जब चर्चा चलती है तो म्यूट कर देते हैं, आवाज हम तक पहुंचने नहीं देते विपक्ष के नेताओं की। उनकी संवेदना का आलम यह है, पराकाष्ठा यह है कि वह भारतीय नागरिक से बोलते हैं जो प्रार्थना पत्र लेकर उनके पास पहुंचा है कि इस प्रार्थना पत्र में अपना मोबाइल नंबर लिख दो ताकि पता चले कि तुम मरोगे कब। वाकई लोकतंत्र की तो जय जय ही है। दोस्तों, ध्यान से देखिए अपने देश के इस नक्शे को। साफ दिखाई देता है कि जैसे ही भारतीय लोकतंत्र पर हमला बहुत तेज होता है, जैसे ही सदन के भीतर मोदी जी के प्रिय उद्योगपति अडानी के ऊपर जांच की बात होती है, जैसे ही राहुल गांधी को सदन से बाहर किया जाता है, उनकी सदस्यता खारिज की जाती है, ठीक उसी समय यह नफरती ब्रिगेड पूरे फसाद पर उतर आती है और इसे हर जगह, जी हां, बहुत शर्म की बात है, हर जगह सरकार और पुलिस का पूरा का पूरा समर्थन मिलता है। जहां पर वो सरकारें हैं, वे सरकार के लोग इस उपद्रवी भीड़ को साथ बैठाकर आगे बढ़ाते हैं। यह खबर देखिए, यह खबर आई है उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद के लाजपत नगर से और यह शख्स खुद अपना वीडियो जारी करता है।
आज लाजपत नगर के अंदर ये रस्तोगी इंटर कॉलेज के पास एक जाकिर नाम के व्यक्ति का अपना निजी मकान है। उसके अंदर उसके द्वारा मुस्लिम समाज के लोगों को बुलाकर और नई परंपरा डालकर यहाँ नमाज अदा कराई जा रही है, जिसका विरोध स्थानीय लोगों ने और राष्ट्रीय Bajrang Dal के कार्यकर्ताओं ने सबने मिलकर सामूहिक रूप से किया है। हम कोई भी नई परंपरा नहीं पड़ने देंगे। इस शहर के अंदर अशांति फैलाने वालों पर हमने शुरुआत से कही है कि मुकदमा लिखा जाए, जो लोग शहर की शांति को भंग करना चाहते हैं उन पर मुकदमा लिखा जाए। जो भी प्रशासनिक और शासनिक अधिकारी यहाँ आए हैं, हमने उनसे कही है पुलिस के अधिकारियों से कि जिन्होंने नई परंपरा डलवाने का प्रयास करा है, शहर की शांति को भंग करने का प्रयास किया है, उन पर मुकदमा दर्ज होना चाहिए।
यह निशाने पर लेता है जाकिर हुसैन नाम के एक भारतीय नागरिक को। हम सब जानते हैं इस समय रमजान चल रहा है और ठीक उसी समय यह शख्स जो खुद को बताता है कि वह Bajrang Dal का पदाधिकारी है, किस तरह से जाकिर को निशाने पर लेकर कहता है कि यहां पर मुसलमान एक नया रिवाज शुरू कर रहे हैं और हम, हम यानी वह, वह यानी हिंदू, हिंदू यानी Bajrang Dal, हम यह गवारा नहीं करेंगे, यह सब कुछ भारत में नहीं चल सकता। और इसके साथ ही साथ वह फोटो और वीडियो भी जारी करता है। उस फोटो में दिखाई देता है कि एक समूह, कुछ लोग साथ खड़े होके नमाज पढ़ रहे हैं, जिसे वह बताने की कोशिश करता है, नफरत फैलाने की कोशिश करता है कि ये नया तौर तरीका है कि मुसलमान एक जगह खड़े होकर अपने ही घर में नमाज पढ़ रहे हैं और इसे वह अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार देने की कोशिश करता है। वह भूल जाता है क्योंकि उसे सिर्फ और सिर्फ नफरत फैलानी होती है कि यह कोई नया रिवाज नहीं है। इसे तरावीह कहते हैं, जहां पर रमज़ान के समय एक घर में या एक इलाके में कई लोग साथ बैठकर नमाज पढ़ते हैं, कुरान का पाठ होता है। यह ऐसी चीज़ है जो बहुत सदियों से चली आ रही है, लेकिन आप देखिए कि Bajrang Dal इसका विरोध करता है, फसाद करता है और पुलिस इन उपद्रवियों के ऊपर कार्रवाई करने के बजाय तरावीह को बंद कर देती है। और इस तरह से संदेश बहुत साफ है, बिल्कुल साफ-साफ शब्दों में है कि अगर Bajrang Dal को कहीं पर भी आपत्ति होगी तो पुलिस उसके साथ खड़ी होगी। यह एक इंसिडेंट है, इस तरह के अनगिनत इंसिडेंट आप तक, हम तक पहुंचते रहते हैं। इसी क्रम में देखिए सहारनपुर, जी हाँ, उत्तर प्रदेश सहारनपुर, यहाँ एक दलित नौजवान को यही उपद्रवी भीड़ मुसलमान समझती है और सरेआम उसके ऊपर गाय मारने का आरोप लगाती है और बेतरह पिटाई करती है। सिर्फ उत्तर प्रदेश ही क्यों, अब आप देखिए यही उपद्रवी भीड़ हरियाणा पानीपत में पहुंचकर किस तरह से हुड़दंग मचाती है, लोगों को पीटती है और मुद्दा बनाती है कि नवरात्र चल रहे हैं, इसमें मीट की दुकानें बंद करनी हैं। यानी कानून अब इनके पास है, पुलिस की ज़रूरत नहीं, एडमिनिस्ट्रेशन की ज़रूरत नहीं।
और जब यह सब चल रहा हो तो हम कैसे सोच सकते हैं कि मध्य प्रदेश पीछे रहेगा। मध्य प्रदेश के झाबुआ से यह जो वीडियो आया है, यह बताता है कि किस तरह से जो नफरती ब्रिगेड है उसे राजनीतिक सरपरस्ती मिली हुई है।
मालिकाना हक नहीं है, ये कब्जेदार है और शर्तों के अधीन इसको जमीन दी है, चर्च बनाने के लिए नहीं दी है।
चर्च बनाने के खिलाफ यह पूरा का पूरा आयोजन किया जाता है। और अगर सुनिए कि ये नौजवान किस तरह से नफरत उगल रहे हैं, किस तरह से देश के संविधान की धज्जियां उड़ा रहे हैं, तो खौफ लगता है। और सिर्फ यही नहीं, यह वीडियो देखिए, यह वीडियो है भोपाल से आया हुआ है। डिजिटल हिंदू कॉन्क्लेव हुआ वहां पर। इसमें काजल सिंगला नाम की यह महिला किस तरह से उकसाने वाला भाषण देती हैं,
जब मैंने बात आखिर में कही Hindu rashtra, तो अब जो ये क्लिप सुनेंगे उनके पे, उनके जो पेट में सुलेमानी कीड़े दौड़ रहे हैं वो उछलेंगे। अभी उनको ये है कि भारत को Hindu rashtra बनने नहीं देंगे, तो हम कहते हैं कि आप तो ये भी कहते थे कि राम मंदिर बनने नहीं देंगे, बन गया? गर्भगृह के फोटो देखे हमने दो दिन पहले। आप ये भी कहते थे कि तीन सौ सत्तर हटने नहीं देंगे, हट गई। अब हम कहते हैं हम भारत को Hindu rashtra घोषित करवा के रहेंगे। Hindu rashtra तो है ही।
किस तरह से देश को Hindu rashtra बता चुकी हैं कि हो गया है Hindu rashtra, बस हमें घोषणा करनी बाकी है। और वह चाहती हैं दरअसल अपने पूरे भाषण में कि नफरत फैले और उधर से जो अल्पसंख्यक समाज है वह रिटेलिएट करे। तो आप देखिए कि पूरा का पूरा जो माहौल बना हुआ है, जो बनाया जा रहा है, वह बस यही है कि किसी तरह से यह नफरत परवान को चढ़े और वोट हासिल करे। और इस क्रम में हम कर्नाटक को भला कैसे भूल सकते हैं, क्योंकि कर्नाटक तो उनकी नई प्रयोग स्थली है। हम सब ने देखा, पूरे देश और दुनिया ने देखा कि किस तरह से कर्नाटक में हिजाब को लेकर मुसलमानों को खौफजदा किया गया, लव जिहाद को लेकर खौफजदा किया गया, लैंड जिहाद पर अनर्गल प्रलाप चल रहा है। और यह सब इसलिए है ताकि कर्नाटक में जो चुनाव होना है उसमें सिर्फ और सिर्फ फोकस नफरत, नफरत और नफरत हो, हिंदू मुसलमान के बीच डिवाइड हो। महाराष्ट्र में यही क्रम चल रहा है, यानी पूरे भारत को तकरीबन नफरत में रंगने की जो तैयारी है, यह लोकतंत्र के लिए किस तरह से हमला है, किस तरह से लोकतंत्र की तमाम संस्थाओं को मटियामेट करने वाला है, यह सबसे बड़ा सवाल आज की तारीख में है। दोस्तों, लोकतंत्र की ये जो चुनौतियां हैं, ये जो सवाल हैं, यह सुलगते हुए सवाल हैं जिन्हें हमें और आपको पूछना चाहिए, तमाम लोगों से इस पर बातचीत होनी चाहिए। लेकिन दुख की बात है कि चर्चा मीडिया, जो कॉरपोरेट मीडिया है, वह राहुल गांधी की संवाददाता सम्मेलन में एक पत्रकार पर जो नाराजगी है उस पर हंगामा बर्पा करता है। वह भूल जाता है कि किस तरह से भाजपा नेता वीके सिंह सरेआम मीडिया को प्रेस्टिट्यूट बोलते हैं और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी जी तो सरेआम गाली तक देते हैं। अमित शाह जी दबंगई के साथ पत्रकार को कहते हैं ऐसे सवाल मत करो। यानी जब मीडिया पर हमला है, लोकतंत्र पर हमला है, तो बहुत ज़रूरी है हमारा आपका बुनियादी सवालों को उठाना और लोकतंत्र को बचाने की जो आवाज़ है उसे मजबूत करना। आपसे अपील है, देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए Khoj khabar न्यूज़ क्लिक। शुक्रिया।